हा तो चलो यार गाईदद अब यहां पे आप लोग देखो मैंने अपनी सिटी के अंदर एक बहुती बड़ाkgाटन बना लिया है। यह पे आप लोग देखो यह गाईडन तो कितना ज्यादा बढ़िया लग रहा है। जू चलो यार सुबह Sultan हो चुकी और यार क्या ही दो नीदा था मेरेक यार लेकिन एक सेकंड ये क्या हो रख नीचे लाल-लाल सा यार ये तो वीमल है लेकिन मैं तो वीमल ऊपर नहीं किस तब क्या देखना पड़ Cao अच्छा है मैं नहीं अरे यार एक तो गर्मी इतनी ज़्यादा हो रही है उपर से यार ये बिज cardboard ने मेरे गर की बिजली काट ली यार मेरा पंक्खा और AC भी नहीं चल रहा तो अरे यार आज तो मुझे कितना अच्छा सपना आया और सपने के अंदर तो मैं एक गाइडन बना रहा था यार लेकिन ये सुबह इतनी जल्दी क्यों हो जाती है यार सुबह सुबह सोने में तो मेरे को कितना मज़ा आकता है ये हे रहा नहीं जाता अरे यार ये गर्मी तो दिन बाद दिन बढ़ती जा रही है और यार आप लोग देखो सूरज भी कितना ज्यादा चमक रहा है और यार गर्मी के कारण तो मेरे स्विमिंग पूल का पानी भी सूख चुका है अरे यार लेकिन एक सकेंड अभी याद आया यार मैं तो अपने गर के बात टब के अंदर नहाता हूँ तो चलो यार अभी मैं जल्दी से उपर चलता हूँ और अपने बातरूम में नहा लेता हूँ और यहां पे यार गाईज आप लोग देखो ये रहा मेरा बातरूम और यार आप लोग देखो मेरे बातरूम में से तो कितनी अच्छी हुश्बू आ रही है तो चलो यार गाईज अभी मैं यहां पे नहा दो के रेडी हो चुका हूँ और यहां पे चलो यार अभी मैं जल्दी से नाश्ता कर लेता हूँ अरे यार लेकिन एक सकंड अभी याद आया यार आथ तो संडे है और यार संडे के तो मैं नाश्ता नहीं करता यार मैं तो पीजा बर्गर खाता हूँ यम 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 और यार चलो भी मैं यहाँ पर जल्दी से बाल्कनी में चलता हूँ और बाल्कनी में चलके आज के मोसम के नजारे लेता हूँ और यहां पे यार गाईज आप लोग देखो आज का तो कितना अच्छा दिन चड़ा है यार लेकिन एक सेकंड ये क्या यार आप लोग देखो ये सड़क के किनारे इतनी सारी सुशिल कन्या क्या कर रही है अरे यार ये सुशिल कन्या तो यहाँ पर सड़क के किनारे डांस कर रही है और यार आप लोग देखो ये डांस करते हुए तो कितनी ज़्यादा बढ़िया लग रही है अरे यार ये सुशिल कन्या तो कितनी सुन्दर लग रही है क्यों ना यार मैं एक दो का अपना नंबर दे आता हूँ कोई तो मेरी गल्फेंट बन जाएगी अरे यार मैं तो मजा कर रहा था यार मैं तो एक सक्त लोंडा हूँ यार चलो भी मैं जल्दी से नीचे चलता हूँ और नीचे चलके आप लोगों को अपनी गारियां दिखाता हूँ और यहां बेयार गाईज आप लोग देखो यह रही मेरे चोटे बाई की साइकल जो के कबारा हो चुकी है बिल्कुल मेरे चोटे बाई की तरह और यहाँ बेयार गाईज आप लोग देखो यह रहा मेरा फेवरेट बाइक मेरा फेवरेट बाइक हाया बूसा बूसा बाइक है ने बूसा और यहां पे आर गाइज आप लोग देखो ये रही मेरी फेवरेट महिंदरा थार जो के बिल्कुल लाल टामाटर लग रही है मेरी तरह अरे रे पापा वो मैं कह रहा था के मैं अपनी महिंदरा थार को लेके अपने दोस्तों के साथ गुमने जा रहा हूँ अरे रे बेटा इदर गर में बिजली का बिल इतना ज्यादा आ चुक है और तुझे अपने दोस्तों के साथ बाहर गुमने जाना है बेटा पेटरोल का खर्चा मेरे पास नहीं है तु साइकल को लेके चला जा क्या क्या तुझे स्कूल नहीं जाना और तू अपने दोस्तों के साथ बाहर गोमने जाएगा हाई रे मममी अरे रे पापा मैं तो मजाग कर रहा था मैं तो गुमने नहीं जाओंगा मैं तो स्कूल जाओंगा तो चलो यार गाईज अभी मैं जल्दी से अंदर चलता हूँ वरना पापा मुझे मार मार के मेरा पिछवारा लाल कर देंगे हाँ तो चलो यार गाईज अभी मैंने याँ पे दास भी सुर्वे भी ले लिए तो चलो यार अभी मैं जल्दी से बाहर चलता हूँ और बाहर चलके समोसे कचोरी खाऊंगा अरे यार मेरे पापा के पास बहुत पैसे होते हैं लेकिन यार मेरे पापा तो मुझे पैसे देते नहीं है यार अभी तो मुझे कुछ ना कुछ करना होगा यार अभी मैं कोई काम दंदा करूंगा और करोड़ों रुपया कमाऊंगा अरे यार लेकिन मैं क्या काम करूँ यार मुझे तो कोई काम दंद ही नहीं आता यार बिलकुल कुकुर हो चुका हूँ अरे यार लेकिन एक सेकंड मेरा दोस्त बबलू किस काम आएगा यार वो तो मुझे कोई ना कोई काम देता रहता है तो चलो यार अभी मैं जल्दी से अपने दोस्त बबलू के पास चलता हूँ काम दंदा लेने के लिए बाकी मेरे भाई तुम लोगे टुकर टुकर हास रहे हो यार भी तक वीडियो को लाइक निकिया तो फ्लीज वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो यार तो चलो यार गाईज अभी मैं या पर अपने हायबू सा बाईक को लेके बबलू के पास आ चुका हूँ और यह रहा बबलू चलो यार अभी मैं अपने बाईक को कड़ा करके बबलू से बात करता हूँ अरे रे बंटी तू आ गया क्या मैं तेरे इंतजार कर रहा था और बंटी तू ने आने में इतनी देर क्यों लगा दी टकलू कहीं के अच्छा अच्छा बबलू तो तु फिर मुझे ये बता के तु मुझे कौन सा काम देगा जिसको करने पे तु मुझे करोरो रुपया देगा तो देखो बंटी अगर तुम सच में करोड रुपया लेना चाहते हो तो तुमें ये जो सामने इतनी बड़ी जमीन दिखाई दे रही है इसके उपर तुमें हवा में एक बड़ा सा गाइडन बनाना होगा तो मैं तुमें पांच करोड पे दूँगा पैसा ही पैसा हो गया ओल्लाह भीबी हमारे पास इतना ज्यादा पैसा होती कि हम पैसा समुंदर में बहाँ देती अरे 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 लेकिन एक सेकेंड ये बबलू तुझे क्या हो गया तू नीचे मेरे बाइक के पास क्या कर रहा है अबे बे वो कुछ नहीं यहां पे तेरे बाइक के पिछले टायर में से हवा निकल रही है तो मैं यहां पे हवा बर रहा हूँ हाँ तो यार गाईज अभी आप लोगों ने देखा ना कियार मेरे दोस्त बबलू ने मेरे को बोला कि अगर मैं उसको यहां पे यहां पे यह वली जमीन पे एक बड़ा सा फ्लाइंग गाल्डन बना के दूँगा तो वो मेरे को पांच करोड पे देगा अरे यार अगर मुझे पांच करोड पे आमिल गया तो यार मैं तो पांच करोड मेंसे पीजा बर्गर और अर गोल्डestens पीऊंगा यम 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 एहे रहा नहीं जाता तो चलो यार गाईज अभी मैंने यहां पे हवा के अंदर एक रोड तो बना दिया तो चलो यार अभी मैं इसके ओपर गाल्डन का काम चालू करता हूँ और यहां पे यार गाईज़ अभी मुझे गाल्डन को हवा के अंदर बनाने के लिए यहां पे हवा में एक बहुत ही बड़ा फ्लोर बनाना होगा तो चलो यार भी मैं यह वली टायलू को यूज़ करके बड़ा सा फ्लोर बना लेता हूं चलो भई और यहां पे यार गाईज़ आप लोग देखो मैंने काफी ज़दा मेंनग Committee करके यहां पे यह वली फ्लाइंग गाल्डन के लिए कितना बड़ा फ्लोर बना लिया और यहां पे मैंने बहुत सारी गास भी लगा दी और यहाँ पे यार गाईज अभी मुझे ये वले बड़े से फ्लोर की चार उत्रव यहाँ पे जाली की दिवारे बनानी होगी तो यार गाईज आप लोग मुझे जाली की दिवारे को चीट कोड बता देना मैं चीट कोल लगा के यहाँ पे जाली की दिवारे बना लेता हूँ और यहाँ पे आर गाईज आप लोग देखो पूरा एक गंटा मेहनत करने के बाद यहाँ पे मैंने यह वले फ्लोर की चार उतरफ जाली की दिवारे बना दी और यार आप लोग देखो यह जाली की दिवारे तो कितनी ज्यादा बढ़िया लग रही है और यहाँ पे यार गाईज अभी मैं यह वले गाईडन के अंदर गोमने के लिए यहाँ पे मस्त वाले रास्ते बनाने वाला हूँ तो चलो यार अभी मैं यहाँ पे यह वली टाईलू को यूज करके गाईडन के अंदर रास्ते बना लेता हूँ चलो भई तो चलो यहाँ पे बना लेता हूँ और यहाँ पे यार गाईड़ आप लोग देखो मैंने यह वली टाईलू को यूज करके कितने मस्त मस्त रास्ते बना दी और यह वले रास्तू के उपर आप जोगिंग कर सकते हो लेकिन यार यहाँ पे तो बहुत ही ज़्यादा गर्मी है तो यार गर्मी से बचने के लिए तो मुझे पेड़ पोदे लगाने होंगे तो चलो यार अभी मैं यहाँ पे पूरे के पूरे गार्डन के अंदर यह वले पेड़ू को लगा लेता हूँ हुआ हुआ है All right guys यहाँ पे भी आप लोग देखो मैने फाइनली यहाँ पे पूरे के पूरे गार्डन के अंदर कितने बड़े बड़े पेड लगा लियो और यार आप लोग देखो यह पे पेड़ पोसर से तो यहाँ पे कितनी फंडी घंडी हुआ चल रही है और यहाँ पर यार गाईज अगर आप लोग यह वले गाईडन के अंदर आते हो तो आप वाकिंग करते करते ठक जाओगे तो आपको बैठने के लिए कोई जगा भी तो चाहिए तो यार गाईज अभी मैं यहाँ पर बैठने के लिए जगा भी बनाने वाला हूँ तो चुलो यार गईज अभी मैं यहाँ पर यह वाली टाइलू को दोनु तरफ लगा के फलोर बनाऊंगा और फिर उसके ओपर मैं टेबल कुर्ची बना के आपके बैठने के लिए जगा बना देता हूं हाँ तो चलो यार गईज अभी यहाँ पर आप लोग देखो मैंने कितनी ज़्यदा मेंनत करने के बाद यहाँ पर आपके बैठने के लिए दोनु साइड उपे कितनी मस्त जगा बना दी बैठने के लिए औरे यार मैं तो कच्रा फैंकने के लिए यहां पर डस्च बीन लगाने भूल गया तो चलो यार गाईज अबी मैं यहां पर पूरे के पूरे गायडन चेंदर यहां पर कुडा दान और डस्च बीन को लगा लेता हूं ताके कोई भी कच्रा नीचे ना फैंके I just wanna heal I just wanna fall और यहां पर यार गाईज अभी मैं यह वाले गाईडन के अंदर यहां पर बहुत ही मस्त वाले डिजाइन बनाने वाला हूँ तो चलो यार अभी मैं यह वाली गास की क्यारियों को यूज करके यहां पर मस्त वाला डिजाइन बना लेता हूँ अरे यार गाईद अभी यहाँ पे आप लोग देखो यह गाईडन के अंदर यह पोदू को लगाते लगाते तो यार दस गंटे हो चुके हो और अभी तक मैं यह वले गाईडन के उपर काम कर रहा हूं यार अभी आप लोग मेरे लिए एक लाइक और चैनल को सबस्क्राइब कर देना तो चलो यार गाईद अभी यहाँ पे आप लोग देखो फाइनली मैंने अपने पूरे के पूरे गाईडन को मोडिफाई कर लिए तो चलो यार गाईज अभी मैं आप लोगों को अपना पूरा का पूरा गार्डन अंदर से दिखाता हूँ तो यहाँ पे यार गाईज आप लोग जैसे यह वले गार्डन के सामने आओगे यहाँ पे आप लोग देखो यह गाल्डन के अंदर जाने के लिए आपको यहाँ पे कितना मस्त रास्ता मिलेगा और यह वले रास्ते को यूज करके आप लोग गाल्डन के अंदर जा सकते हो और यहाँ पे आर गाईज आप लोग जैसे यह वले गाल्डन के अंदर आओगे यहाँ पे आप लोग देखो यह गाल्डन अंदर से भी कितना ज्यादा बढ़िया लाग रहा है और यहाँ पे आर आप लोग देखो मैंने गाल्डन के अंदर कितना मस्त डिजाइन बना दिया और यहां पे आर गाईज आप लोग देखो मैंने ये गास की क्यारी उसे कितना मस्त डिजाइन बना के इसके अंदर पोदा लगा दिया और इसके अंदर मैंने पानी भी चोड़ दिया और यहाँ पर गाईज आप लोग देखो यह गाल्डन कितना ज्यादा बड़ा है और यहाँ पर यहाँ पर गाल्डन के अंदर मैंने कितनी सारी कोड़ा दान और डिस्ट बीन को लगा दिया ताकि कोई भी कचरा नीचे ना फेंके और यहां पे आर गाईज अगर आप लोग यह वाले गाईडन के अंदर वाकिंग करते करते ठक जाते हो तो आपको यहां पे बैठने के लिए भी जगा देखने को मिलेगी और यहाँ पे आर गाईज आप लोग देखो मैंने आपके बैठने के लिए यहाँ पे कितने सारे टेबल बना दिये और यार आप लोग देखो यह टेबल के बीच में यहाँ पे मैंने चोटा सा पोदा भी लगा दिया और यहाँ पे आर गाईज आप लोग देखो इसी तरह की एक और बैटने की जगा भी मैंने इस साइड पे बनाई है और यहाँ पे भी आप लोग अपने दोस्तों के साथ बैट कर खाना भी खा सकते हो और यहाँ पेयार गाईज आप लोग देखो मैंने गार्डन के बिल्कुल सामने यहाँ पे कितना बड़ा पंका बना दिया और यह पंके से आप लोगों को ठंडी ठंडी हवा भी आएगी और यहाँ पर यार गाईज आप लोग देखो मैंने यह वली टायलू को यूज करके है यहाँ पर अगर आप लोग यह वले रास्ते के ओपर चलोगे तो आपका मोसम तो ऐसा लगेगा दिल गाल्डन काल्डन हो रहा है हां तो यार गाइज अब है आप लोगों ने देखा न कियार मैंने कितनी ज़दा मेहनत करके आपके लिए ये इतना बड़ा गार्डन बना दिया तो यार गाइज अगर आप लोगों को ये गार्डन अच्छा लगा तो मुझे कॉमेंट सेक्शन में बताओ कि आप इसको 10 गाल्डन दे सकता हूँ तो यार गाई जगर आप लोग को हमारा यह नहीं हो गाल्डन अच्छा लगा और आप लोग भी अपनी सिटी के अंदर इसको लेना चाहते हो तो आप लोग को वीडियो को लाइक करके कोमेंट सेक्षन में गाल्डन ओपी लगाना पड़ेगा एहे रहा नहीं जाता तडपी ऐसी है ना